बॉड मॉर्निंग बच्चों बच्चों यूकी कख्षा में आपका स्वागत है बच्चों आज हम हिंदी विशे में पढ़ेंगे रह के पधेंचिन हम जानेंगे कि रह के पधेंचिन कैसे होते हैं और उन्हें कैसे लगाया जाता है और उन्हें कैसे उच्चारित किया जाता है तो बच्चों देखिए ये हैं रहके पदेंचिन कैसे होते हैं? ऐसे होते हैं एक होता है ऐसे तिर्चा जो नीचे में लगा जाता है और एक होता है उल्टा वी बना कर तो ये उल्टा वी बना कर हम किनकिन वर्णों में हम इसका यूज करते हैं इनका हम यूज करते हैं ट और द के नीचे जो हमारा वर्ण है ट और द हम इनके नीचे इस तरह हम इसका प्रियोग करते हैं ठीक है बच्चों? और बाकी वर्ण के नीचे हम एक नीचे तिर्ची रेका ऐसे तिर्ची रेखा लगा करके इस रे की पदेंचिन का प्रियोग करते हैं तो चलिए अब हम इनको लगाना और लगा करके इनको कैसे उचारित किया जाता है सीखते हैं तो देखे बच्चों ये है कः अब क में रे का पधिन चिन लगेगा तो क्या बनेगा क्र देखिए हाना ये क लिखा मैंने अब क में रे का पधिन चिन लगाया तो ये ऐसे ऐसे क के नीचे की तरफ तो ये क्या बना क्र क्या बना बच्चू, क्र ऐसे ही फो में रह का पदेंचिन लगाएंगी तो क्या बनेगा फ्र इस तरह ब में रह का पदेंचिन लगाएंगी तो क्या बनेगा ब्र प में रह का पदेंचिन लगाएंगी तो क्या बनेगा प्र इसी तरह बच्चों ड़ में रह का पदिंचिन बनाएंगी तो क्या बनेगा ड़ देखिए बच्चों आप इसमें यहां ध्यान दीजिए अभी मैंने आपको बताया कि जो ड़ और ट़ वर्ण होते हैं जैसे यह ड़ इसमें देखिए इस तरह से इस तरह से यह ड़ में यह रह का पदिंचिन इस तरह से लगता है ड़ के नीचे ठीक हैं और इसके बाद है तो इसे कैसे पढ़ेंगे ड़ इसके बाद है वर्ण ट तो ट के नीचे रे का पदेन चिन लगाएंगे तो क्या बना ट देखे इसमें भी ट के नीचे देखे बच्चो इस तरह से इस तरह से ये चिन ऐसे लगाएंगे ठीक है बच्चो आगे वर्ण है ग ग मी रेका पदिन चिन लगा तो क्या बना ग्र क्या बना बच्चू ग्र इसी तरह अगला वर्ण है स स में रह का पदिन चिन लगा तो क्या बना स्र इसी तरह बच्चू ज में रह का पदिन चिन लगा तो क्या बना ज्र क्या बना बच्चू ज्र और म म में रह का पदेंचिन लगा तो क्या बना म्र इसी तरह अगला वर्ण है भ भ में रह का पदेंचिन लगा तो क्या बना भ और ध में रह का पदेंचिन लगा तो क्या बना द्र तो बच्चों आपको भी सही उच्चारण के साथ इन वर्णों में रह के पदेंचिन का प्रियोग करते वे बोलने और लिखने का अभ्यास करना है धन्यवाद